तो दोस्तों mps Infotech limited यानी कि visesh Infotech ने भी अपने क्वार्टर के नंबर को डिस्क्लोज कर दिया है। तो चलिए देखते हैं क्या है क्वार्टर टू के नंबर्स के अंदर, क्योंकि नंबर्स थोड़े से मिक्स है, कैसे क्या है चलिए समझते हैं। तो ये डाटा बेसिकली लाख्स में दिया हुआ है, मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करने की कोशिश करता हूँ। चलिए लाख्स में ही दिखाता हूँ क्योंकि छोटे नंबर्स हैं। तो देखिए पिछले क्वार्टर में क्या हुआ था, पिछले क्वार्टर में कंपनी ने तेरह लाख के आसपास का रेवेन्यू जनरेट किया था ऑपरेशन के थ्रू। पिछले साल अप्रोक्सीमेटली तेरह लाख के आसपास ही था, जबकि इस क्वार्टर में देखें तो अप्रोक्सीमेटली बारह लाख के आसपास है। तो कह सकते हैं कि साल दर साल कंपनी के रेवेन्यू ऑलमोस्ट दस परसेंट के आसपास की गिरावट है, जबकि क्वार्टर क्वार्टर जाते हैं तो वहाँ एक बड़ी गिरावट आपको देखने को मिल रही है। अप्रोक्सीमेटली आप बोल सकते हैं कि पंद्रह से सोलह परसेंट के आसपास की गिरावट है क्वार्टर क्वार्टर कंपनी के रेवेन्यू के अंदर, जबकि साल दर साल दस परसेंट के आसपास की गिरावट आपको देखने को मिल रही है। चलिए कंपनी का एक्सपेंस देखते हैं, कंपनी ने खर्चे क्या किए हैं, क्योंकि कंपनी ऑलरेडी डेप्ट में है बहुत ज़्यादा। तो पिछले क्वार्टर में कंपनी का जो खर्चे हैं 1.4 करोड़ के आसपास है, पिछले साल डेढ़ करोड़ के आसपास था, जबकि इस क्वार्टर में भी 1.3 करोड़ के आसपास कंपनी के खर्चे आए हैं। तो चलिए कंपनी का ओवरऑल प्रॉफिट देख लेते हैं, कंपनी का प्रॉफिट क्या बना है। तो पिछले क्वार्टर में कंपनी का जो प्रॉफिट था एक करोड़ तेरह लाख लॉस में थी कंपनी। पिछले साल एक करोड़ तीस लाख का लॉस था, जो कि देखा जाए तो इस क्वार्टर में एक करोड़ आठ लाख के आसपास का लॉस है। तो कह सकते हैं कि लॉस में तो कंपनी इस क्वार्टर में पिछले साल दर साल पिछले क्वार्टर से बेहतर नंबर्स लाए हैं, क्योंकि लॉस थोड़ा सा कम हुआ है साल दर साल क्वार्टर क्वार्टर दोनों। लेकिन ये भी मानना पड़ेगा आपको कि कंपनी का रेवेन्यू भी थोड़ा कम हुआ है क्वार्टर क्वार्टर साल दर साल दोनों। तो नंबर्स मेरे हिसाब से अगर आप पूछेंगे तो मेरे हिसाब से तो अभी भी बोला जाए तो अभी भी न्यूट्रल न्यूट्रल टाइप के रेटिंग होंगे मेरे हिसाब से, ना ही पॉजिटिव है ना ही नेगेटिव है, क्योंकि कंपनी का रेवेन्यू गिरा है लेकिन कंपनी अपने एक्सपेंस को कंट्रोल करके अपने प्रॉफिट को न्यूट्रल की हुई है। तो मेरे हिसाब से नंबर न्यूट्रल टाइप के फ्लैट है। देखते हैं मार्केट इसको कैसे रेट करता है, लेकिन मेरे हिसाब से ज़्यादा कुछ होगी नहीं ऊपर नीचे, बस नॉर्मल जैसे ट्रेड कर रहा है वैसा ही ट्रेड करेगा। तो बस आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, साथ में साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।